तो हे गाइस, मैं आप सभी को स्वागत करता हूँ मेरे चैनल Financial Education पर। तो दोस्तों आज हम लोग जो न्यूज़ के बारे में बोलने वाले हैं तो उसका नाम है SREI INFRASTRUCTURE। तो दोस्तों आप लोग वीडियो को लास्ट तक देखिए, क्योंकि मैं बीच में आप लोग को ऐसी एक स्ट्रेटेजी देने वाला हूँ जो आप लोग यहाँ पर लॉस कर रहे हैं, इससे आप लोग मुनाफा या फिर आप लोग बोल सकते हैं कि आप लोग प्रॉफिट कमा सकते हैं। तो दोस्तों इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखिए। तो दोस्तों ये जो SREI INFRASTRUCTURE का कंपनी है, ये एक आप लोग बोल सकते हैं कोलकाता बेस्ड फैमिली कंपनी है, जो कि इसको जो कंट्रोल करते हैं तो वो है कानोरिया फाउंडेशन। तो इसके बाद दोस्तों अब हम लोग इसके बारे में न्यूज़ बताने वाले हैं। तो दोस्तों देखिए यहाँ पर जैसे कि लिखा है कि ये जो वाइस वाइस चेयरमैन जो है इस कंपनी का, जिसका नाम है सुनील कानोरिया, तो जैसे कि मैंने बोला कानोरिया कंपनी ने ये कानोरिया फाउंडेशन से ये कंट्रोल करते हैं। तो सुनील कानोरिया ने क्या कहा कि इस पर 80% का जो फंड होगा, इस ये जो प्रोजेक्ट के लिए जो 80% का फंड होगा वो 8 बैंक देने वाला है। उस बैंक का नाम यहाँ पर मेंशन नहीं है, पर 8 बैंकों से उनको 80% का जो पैसा मिलने वाला था। तो यहाँ पर आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। इसके बाद जो 20% है, तो ये कंपनी ने ये डिसाइड किया कि इसका जो 20% का रुपीज़ जितना होगा, तो ये जो लोन या फिर जो आप लोग बोल सकते हैं कंपनी को बड़ा करने पर या फिर कंपनी में ये इन्वेस्ट करेगा अच्छा बनाने के लिए। तो ये था इसका पहला न्यूज़। तो इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि Srei's decision at the time when Prime Minister Narendra Modi is banking on private companies. तो देखिए दोस्तों यहाँ पर क्या बताया गया कि जब गवर्नमेंट नरेंद्र मोदी जो कंस्ट्रक्शन वर्क के लिए ये बोला कि 1.5 ट्रिलियन बैंकों से बैंक देने वाला है, 1.5 ट्रिलियन, जो कि हम लोग अगर रुपीस में बोले तो ये लगभग आप लोग बोल सकते हैं थर्टी थाउजेंड करोड़ के आसपास में होगा। तो ये जो 1.5 ट्रिलियन का इन्वेस्टमेंट जो कि किस में होगा, आप लोग बोल सकते हैं जो कंपनी, जो प्राइवेट कंपनी कंस्ट्रक्शन, हाईलाइट्स, पाइपलाइन ये सब में काम करेगा तो वो लोग को बैंक 1.5 ट्रिलियन का लोन दे देगा। तो तब दोस्तों क्या हुआ कि I L N F S, I L N F S ये एक ऐसा कंपनी है जो एक फाइनेंस का भी है और एक इंफ्रास्ट्रक्चर भी कंपनी है। तो ये कंपनी क्या हुआ, कोलैप्स हो गया, आप लोग बोल सकते हैं थोड़ा सा डाउन हो गया या फिर बैन हो गया। तो कंस्ट्रक्शन का जो काम, तो आप लोग बोल सकते हैं तब इसका जो ये जो कंपनी है श्री, तब ये कंपनी पीक में चला गया था। जैसे कि यहाँ पर लिखा हुआ है ये कंपनी पीक में चला गया था जब I L N F S group down हो गया था। तो इसलिए दोस्तों यहाँ पर क्या हुआ, जब ये कंपनी देखने लगा श्री कि हमारा कंपनी तो अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं, तो इसलिए क्या हुआ वन फिफ्टीन बिलियन रुपीज़, जो कि अगर मैं करोड़ में बताऊँ तो 1500 करोड़ के आसपास में होता है। तो 1500 करोड़ पर मंथ ये लोन बैंकों से लेने लगा। यहाँ पर मेंशन किया है ईच मंथ कानोरिया सेठ। तो ये 1500 करोड़ का जो रुपीज़, जो पैसा वो हर महीने ये कंपनी लेने लगा रोड के लिए, कंस्ट्रक्शन के लिए, ये सब काम करने के लिए और कंपनी को अच्छा परफॉर्मेंस देने के लिए। तो यहाँ तक तो दोस्तों ठीक था, पर उसके बाद क्या हुआ देखिए, however a few days after its own regulatory approval to list Srei Equipment Finance. तो श्री इक्विपमेंट फाइनेंस जो है ये एक इसका अलग कंपनी है।
तो ये कंपनी क्या हुआ, तो ये कंपनी अप्रूवल मिल गया इसको लिस्टेड होने के लिए स्टॉक मार्केट में। तो अभी देखिए मोदी ने, मोदी गवर्नमेंट जो है, तो मोदी गवर्नमेंट ने I L I L N F S जो मैंने बोला था आप लोग को INFRASTRUCTURE का या फिर FINANCE का जो कंपनी है, तो इसको सीज कर दिया। सीज यानी आप लोग बोल सकते हैं बैन कर दिया इसको, इस कंपनी को। तो जिससे क्या हुआ आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं क्योंकि क्यों बैन किया दोस्तों। देखिए यहाँ पर ये जो म्यूचुअल फंड या फिर जो इसमें भी इफेक्ट पड़ा, स्टॉक मार्केट में भी इसका इफेक्ट पड़ा, क्योंकि ये कंपनी अच्छा परफॉर्म नहीं कर रहा था, तो इसलिए ये कंपनी को गवर्नमेंट ने बैन कर दिया। जिससे यहाँ पर मेंशन है कि म्यूचुअल फंड और स्टॉक मार्केट में भी इसका इफेक्ट देखने को मिला था। तो इसके बाद दोस्तों यहाँ पर देखिए यहाँ पर क्या है, तो श्री का जो अभी क्या हुआ, जो श्री का जो पैसा है वो 80% ऑफ देयर वैल्यू सिंस देन। तो ये तो थोड़ा सा आप लोग बोल सकते हैं रिकॉर्ड, ये जो स्टॉक मार्केट का जो स्टॉक में लिस्टिंग हुआ था ये कंपनी, उसके बारे में इतना ये खास नहीं है। इसके बाद दोस्तों देखिए यहाँ पर क्या हुआ, इन दी ईयर ये भी आप लोग बोल सकते हैं कि ये जो लिस्टिंग के बाद यहाँ पर 33% का श्रैंक हो गया। श्रैंक यानी आप लोग बोल सकते हैं कि थोड़ा सा ये डूब गया था ये कंपनी लिस्टिंग होने के बाद। मैं कौन से कंपनी के बारे में बोल रहा हूँ, श्री का जो अनदर कंपनी है उसके बारे में, जिसका नाम है आप लोग बोल सकते हैं यहाँ पर मेंशन है SREI infrastructure finance लिमिटेड, यहाँ पर, यहाँ पर मेंशन है। तो दोस्तों आप लोग देख पाएंगे। तो इसके बाद दोस्तों क्या हुआ देखिए, a string of government regulatory and court decision. तो दोस्तों देखिए आरबीआई, कोर्ट और गवर्नमेंट ये सब ने क्या किया, impacted the infrastructure sector and Shree's business. आप लोग जानते हैं कि श्री का जो बिजनेस वो मेनली INFRASTRUCTURE में है, तो इसलिए गवर्नमेंट, आरबीआई और कोर्ट जब इसको बैन करने लगा या फिर INFRASTRUCTURE गवर्नमेंट ज़्यादा अच्छा परफॉर्म कर सकते हैं इसके बारे में बोलने लगा, तब श्री का क्या हुआ, ये कंपनी थोड़ा सा डाउन जाने लगा। पहले में तो ये अप गया था, जब एल एन आप लोग देख सकते हैं I L N F S जब बैन हुआ था तब ये तो अप गया था, क्योंकि इसका आप लोग देख सकते हैं ये एक टाइम पर एट्टीन रुपीज़ तक भी गया था। अभी तो लगभग सेवन पॉइंट समथिंग है, पर एक टाइम में ये एट्टीन रुपीज़ तक गया था, इसलिए क्योंकि ये बैन होने के बाद I L N F S ban होने के बाद ये प्राइस राइज हो गया। पर दोस्तों इसके बाद क्या हुआ देखिए आप लोग, गवर्नमेंट ने इसका जो माइन कोल यानी कोल माइनिंग का जो इसका कंपनी है या फिर इसका जो आप लोग बोल सकते हैं स्टॉक, तो ये सब कंपनी को क्या कर दिया गवर्नमेंट, टेलीकॉम कंपनीज, तो ये सब गवर्नमेंट ने इसका कैंसिल कर दिया परमिशन, यानी आप लोग बोल सकते हैं बैन कर दिया, क्योंकि ये इतना अच्छा परफॉर्म नहीं कर रहा था और बहुत लोन लेकर रखा था। जैसे कि आप लोग को मैंने पहले ही बोला 1500 करोड़ पर मंथ इसने लोन लिया था, जो गवर्नमेंट का स्कीम था कंस्ट्रक्शन के विषय में, जो प्राइवेट कंपनी इसको कर पाएगा ये कंस्ट्रक्शन, रोड कंस्ट्रक्शन ये सब, तो उन लोग को बैंकों से, बैंक से आप लोग जैसे कि मैंने बोला तो 30,000 करोड़ का लोन देगा बैंक, तो जिसके वजह से इसने सोचा कि हम लोग कर सकेंगे, इसलिए इस कंपनी ने 1500 करोड़ पर मंथ लोन लिया था। तो जो कि उसके बाद क्या हुआ दोस्तों, अभी देखिए इसका तो ये कंपनी जो टेलीकॉम या फिर माइनिंग कोल ये तो बैन हो गया। तो इसके बाद आप लोग देख पाएंगे यहाँ पर when government does not pay the expect you pay, अभी यहाँ पर देखिए क्या बोला, तो there are aviation cases going for several years. तो बहुत बैंकों से इसने लोन लिया था, तो जब ये बहुत बैंकों से लोन लिया तब बैंक को लोन चुका नहीं पा रहा था, क्योंकि इस कंपनी का जो आप लोग बोल सकते हैं प्रॉफिट हो ही नहीं रहा था, तो वो बैंकों को कैसे लोन चुकाएगा। तो इसलिए जब बहुत सारा बैंकों ने इसको आप लोग बोल सकते हैं आरबीआई को इन्फॉर्म किया, तो तब गवर्नमेंट ने ये डिसाइड किया कि उनको कुछ फंड नहीं मिलेगा, कुछ भी फंड नहीं मिलेगा इस कंपनी को, अगर ये कंपनी लोन या फिर कुछ लेगा फिर से। तो आप लोग अगर यहाँ पर और एक बात है कि if you don't pay that then you are branded as a non performing asset. Non performing asset ये होता है कि ये कंपनी बाद में फ्यूचर में ये काम नहीं करने वाला, ये गवर्नमेंट ने बोला था। तो अभी देखिए ये सिर्फ गवर्नमेंट ने बोला था अभी, तो अभी लास्ट तक देखिए अभी still the distress valuation of infrastructure asset attracting some investor. अभी क्या हुआ देखिए दोस्तों, जब ये कंपनी थोड़ा सा डूब गया था क्योंकि इसका इतना प्रॉफिट नहीं हो रहा था, ये तो गवर्नमेंट का तो है ही, आप लोग बोल सकते गवर्नमेंट का ही तो इम्पैक्ट पड़ा ही था, उसके साथ कोविड का भी इम्पैक्ट पड़ा था, जो कि लोगों को यहाँ पर इन्वेस्ट या फिर आप लोग बोल सकते हैं कि पीपल को ये पीपल के साथ इतना पब्लिक के साथ इतना टच नहीं हुआ था ये कंपनी क्योंकि कोविड की वजह से, तो तब ये कंपनी थोड़ा सा ज़्यादा ही डूब गया था। तो इसके बाद यहाँ पर क्या बोला, जब जो ये मैंने बोला था कि SREI infrastructure का जो फाइनेंस का जो है स्टॉक, तो ये सेवेंटी परसेंट लेस में ये बेच रहा था ये कंपनी को। तब क्या हुआ, कुछ कुछ इन्वेस्टर को यहाँ पर अट्रैक्टेड लगा क्योंकि ये बहुत ही कम प्राइस में मिल रहा था, प्लस इसमें इन्वेस्ट करने के लिए इन्वेस्टर को तो प्रॉफिट या फिर आप लोग बोल सकते हैं उन लोगों को प्रॉफिट दिखा था। और यहाँ पर क्या हुआ, ड्यूच बैंक एजी तो ये ऑफर को लेने को सोच रहे थे क्योंकि इसका जो प्राइस ये कंपनी का वो सेवेंटी परसेंट कम में ये दे रहा था क्योंकि इसका बहुत लोन था। <clears throat> तो इसके बाद क्या हुआ, उन्होंने खरीदा नहीं था पर इन्होंने सोचा था कि खरीदने के लिए। तो इसके बाद दोस्तों देखिए यहाँ पर उन्होंने ये बताया कि इकोनॉमिक चैलेंज तो था ही उन लोगों का, उन लोगों का बहुत लोन था। आप लोग बोल सकते हैं कि जो मार्केट कैप है उनका, उनका मार्केट कैप से भी ज़्यादा उनका लोन था, तो इसलिए इकोनॉमिक चैलेंज तो था ही, पर उसके साथ क्या हुआ, सोशल चैलेंज भी हो गया उन लोगों के लिए। सोशल चैलेंज क्यों हुआ दोस्तों, देखिए कोविड के वजह से लोग पब्लिक के साथ इतना टच नहीं मिला था इस कंपनी को, तो इसलिए सोशल डिस्टेंस या फिर सोशल चैलेंज भी आ गया था। तो अभी यहाँ पर क्या हुआ, ये कानोरिया बोल रहे हैं कि is there any investor who will come, तो वो लोग बहुत टेंशन में था कि कोई भी इन्वेस्टर नहीं आ रहा था क्योंकि उनको कंपनी बहुत डूब जा रहा था, इसलिए तो इसलिए उन बहुत टेंशन हो गया था उनको। तो we don't want to be in infra, that's very clear message. तो लास्ट में आप लोग यहाँ पर पढ़ पाएंगे कि उन्होंने क्लियर मैसेज एक दे दिया है कि वो लोग इंफ्रा में नहीं रहना चाहता क्योंकि उनका बहुत लोन था। तो अभी दोस्तों देखिए उनका जो मार्केट कैप वो ऑलमोस्ट अगर मैं बोलूँ तो सिर्फ आप लोग बोल सकते हैं वन थाउजेंड करोड़ भी नहीं है, पर उनका जो लोन वो थर्टी टू थाउजेंड करोड़ का है आसपास में, थर्टी टू थाउजेंड करोड़ के आसपास में इसका लोन है, और उनका जो मार्केट कैप वो वन थाउजेंड करोड़ भी नहीं है। तो दोस्तों देख पाएंगे आप लोग मार्केट कैप ही इतना नहीं है तो वो लोग लोन कैसे दे पाएगा। तो इसलिए कानोरिया ये INFRASTRUCTURE का जो स्टॉक या फिर कंपनी है वो छोड़ने को सोच रहे हैं। तो ये यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं क्लियर मैसेज है। तो दोस्तों जैसे कि मैंने आप लोगों को पहले में बोला था कि आप लोग को मैं एक बात बोलूँगा जैसे कि आप लोग गेन कर सकते हैं। तो दोस्तों देखिए यहाँ तक तो हम लोग को ये समझ में आ गया कि ये कंपनी ज़्यादा परफॉर्म अच्छा नहीं करने वाला फ्यूचर में भी, क्योंकि अगर आप लोग एनालिसिस देखें तो ten years, five years, three years का ये निगेटिव में ही दिया था, सिर्फ वन ईयर में सेवेंटीन परसेंट रिटर्न दिया, जो कि इतना भी खास नहीं है। तो इसके बाद दोस्तों अभी आप लोग को क्या करना है, देखिए अभी बहुत लोग ऐसे हैं कि ये ये जो स्टॉक है आप लोग सेल नहीं कर पा रहे, तो इसलिए मैं आई बटन में डिस्क्रिप्शन में एक वीडियो दे दूंगा जहाँ पर आप लोग को बहुत अच्छे से एक हेल्प मिलेगा कि आप लोग कैसे सेल कर सकते हैं जब बाई ज़ीरो परसेंट हो और सेल हंड्रेड परसेंट हो। तो आप लोग को घबराने का ज़रूरत नहीं, पर आप लोग जितना जल्दी हो सके सेल कर सेल कीजिए। अगर कोई होल्ड करने को सोच रहे हैं तो दोस्तों देखिए आप लोग अगर होल्ड करेंगे भी तो ये कंपनी का इतना दम ही नहीं है कि ये कंपनी फ्यूचर में उठ पाएगा, क्योंकि यहाँ पर जो मैनेजमेंट जो मैनेज करता है इस कंपनी को, उन्होंने क्लियर कट ऑफ में बोल दिया कि उन्होंने ये कंपनी को INFRASTRUCTURE का जो कंपनी ये छोड़ने को सोच रहे हैं। तो यहाँ पर आप लोग बोल सकते हैं जो मैनेजिंग डायरेक्टर जो मैनेजमेंट करता है वो ही इंटरेस्ट नहीं है इस कंपनी पर, तो आप लोग कैसे प्रॉफिट कमा सकते हैं। तो इसलिए आप लोग जितना जल्दी हो सके ऐसे कंपनी से दूर रहिए। न्यू इन्वेस्टर के लिए तो मैं स्पेशली बोल रहा हूँ कि इस कंपनी में आप लोग इन्वेस्ट मत कीजिए, पर जो जो ने इसमें इन्वेस्ट किया आप लोग मेरा वीडियो देख लेना, तो उसमें मैंने क्लियर में बोल दिया आप लोग को हंड्रेड परसेंट गारंटी आप लोग को हेल्प मिलेगा कि कैसे आप लोग सेल कर सकते हैं। तो इसके बाद दोस्तों और एक बात बताना चाहता हूँ कि अगर आप लोग पैसे निकलने के बाद फ़ायदा सोच रहे हैं कि मैं ये मेरा जो लॉस रिकवर कैसे करूँ, तो आप लोग दोस्तों अच्छा सा स्टॉक में इन्वेस्ट कीजिए। अगर आप लोग फाइनेंस में करना चाहते हैं तो मैं एक वीडियो दे ही दिया था, तो आप लोग बजाज फाइनेंस या फिर हाउसिंग डेवलपमेंट फाइनेंस ये सब में इन्वेस्ट कर सकते हैं। आप लोग को बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन आप लोग को मुनाफा मिलेगा। तो दोस्तों ऐसे वीडियो को देखने के लिए लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। Thank you.